Hello guys and welcome back to another pre market analysis video. बहुत लोगों ने बोला था कि रात में ही डाल दिया करो, सो that रात भर में उनको टाइम मिलता है देखने का, सुबह टाइम नहीं मिलता है। तो अपन इंटरेस्टिंग और क्रिस्टल क्लियर और पिक्चर परफेक्ट एनालिसिस की तरफ बढ़ते हैं। अभी अपन है डेली चार्ट पर। तो डेली चार्ट पे अपने को दिखता क्या है? सबसे पहले तो पैटर्न फॉर्म, जो पैटर्न बन चुका है उसको अपने को आइडेंटिफाई करना। पैटर्न क्या बन चुका है? एक डोजी, ये दो डोजी, ये तीसरी डोजी, ठीक है। तीन डोजी कैंडल्स बन चुकी है और तीन डोजी कैंडल्स बनने के बाद डोजी कैंडल का मतलब क्या है? नीचे भी गया था मार्केट, ऊपर भी गया था, बीच में आके क्लोज हो, हो चुका है, यानी कि ये या तो साइडवेज मार्केट है या तो वोलाटाइल मार्केट है। अब ये छोटी कैंडल थी, इसका मतलब ये था साइडवेज मार्केट, राइट। उसके बाद यहाँ पे ऊपर भी गया था मार्केट, नीचे भी गया था मार्केट, नीचे ऊपर दोनों जगह जाने के बाद बीच में आके क्लोजिंग दे चुका है। इससे अपने को क्या पता चलता है कि भाई मार्केट था वोलाटाइल, क्योंकि ये बड़ी डोजी है। फिर एक बार छोटी सी डोजी आ चुकी है, ऊपर भी गया था मार्केट, नीचे भी गया था, बीच में आके क्लोजिंग दे चुका है, इसका मतलब था ये साइडवेज मार्केट, ठीक है। अब तीन दिनों तक साइडवेज या वोलाटाइल अगर मार्केट रहेगा तो क्या हो सकता है? ऑब्वियस सी बात है कि मार्केट में एक बड़ा मूव आने वाला है, स्पेशली जब एक छोटा सा मूव मार्केट ने लास्ट ट्रेडिंग डे जब भी था, यानी कि फ्राइडे को, तो मार्केट ने क्या कि छोटा सा ही मूव किया था। ये हो गया अपना नंबर वन रीजन। अब ये जो छोटा सा मूव है मार्केट ने किस कहाँ पे आके किया, अब यहाँ से इंटरेस्टिंग होता है एनालिसिस, क्योंकि डायरेक्शन की तरफ अब हम, हम लोग बढ़ेंगे। यहाँ पे मार्केट ने क्या किया था, एक अच्छी खासी रेड कैंडल यहाँ पे बनाया था, एक अच्छी खासी रेड कैंडल यहाँ पे बनाया था। अब रेजिस्टेंस पे आके मार्केट ने क्या किया है, सेलर्स को इनवाइट कर दिया छोटा सा मूव लेके कि भाई यहाँ पे आ जाओ, सेल कर दो, सेल कर दो, सेल कर दो, ठीक है। अब अपन जाएंगे लोअर टाइम फ्रेम में, यानी कि डायरेक्टली जाएंगे पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में, और पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में हम लोग थोड़ा सा जोन मार्किंग की तरफ ध्यान देंगे। इंपॉर्टेंट चीज़ है, जोन मार्किंग अगर गलत होती है, जैसे बिल्डिंग करने के टाइम पे, पूरी बिल्डिंग बनाने के टाइम पे एक प्रॉपर मार्कआउट डाला जाता है, प्रॉपर कॉलम पोजीशन बनाई जाती है, वो अगर एक सेंटीमीटर इधर उधर होता है ना तो बिल्डिंग थोड़ी इधर उधर हो सकती है, राइट। वैसे ही जोन्स अगर गलत हो जाएंगे तो फिर यहाँ पे आप लोगों को समझ में नहीं आएगा कि एग्जैक्टली मार्केट क्या कर रहा है, तो सही जोन ही नहीं पकड़ पाओगे तो कौन से जोन पे मार्केट का क्या बिहेवियर है वो कैसे देख पाओगे। तो इसीलिए नंबर वन जोन है ये वाला, ठीक है। इस जोन को अपन ने यहाँ पे मार्क कर दिया है। अब लगाएंगे थोड़ा सा अपन फिबोनाची, उसके लिए फिर एक बार वन आवर टाइम फ्रेम पे जाएगी, सो that better लगेगा फिबोनाची, ठीक है। अब इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे अपने को क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे अपने को देखने को मिलता है कि मार्केट नीचे आया था, नीचे आने के बाद यहाँ पे बहुत दिनों तक होल्ड किया, उसके बाद फिर एक बार मार्केट ने एक डाउन ट्रेंड कंटिन्यू कर दिया। तो फिबोनाची कैसे लगाएंगे, आप लोगों ने बेस्ट एंट्री चार्ट एनालिसिस में कंटिन्यू फिबोनाची का यूज़ देखा होगा, उससे आपको पता चलेगा कि फिबोनाची किस तरीके से लगाया जाता है। टाइम फ्रेम का इसमें कोई रेफरेंस ही नहीं है टाइम फ्रेम का, ठीक है। ये स्विंग है, ये पंद्रह मिनट पे भी यही स्विंग रहेगा, डेली पे भी यही स्विंग है, वन आवर पे भी यही स्विंग है और नीचे का यही स्विंग रहेगा, राइट। तो मार्केट नीचे आता है, थर्टी एट परसेंट से इसको सेल करने की दो बार कोशिश की जाती है, लेकिन मार्केट आ चुका है फिफ्टी परसेंट के ऊपर, ठीक है। अब फिफ्टी परसेंट पे मार्केट क्या कर रहा है, रिजेक्शंस ले रहा है। तो रिजेक्शन वाली स्ट्रैटेजी जो कि अपने चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट में अवेलेबल है, उसके बेसिस पे अगर अपन देखेंगे तो रेजिस्टेंस पे आके मार्केट ने क्या बता दिया, एक रेजिस्टेंस रिजेक्शन, दूसरा रिजेक्शन, तीसरा रिजेक्शन, चौथा रिजेक्शन, फाइनली एक घंटे के टाइम फ्रेम पे एक बहुत अच्छी सी नेगेटिव कैंडल बना दिया है मार्केट ने। इतनी अच्छी नेगेटिव कैंडल बनाने के बाद, इतने अच्छे रेजिस्टेंस पे सेलर्स को इन्वाइट करने के बाद सेलर्स ज़्यादा आएंगे या बायर्स, ऑब्वियस सी बात है सेलर्स ज़्यादा आएंगे, क्योंकि लोगों ने सीखा हुआ है, रिटेलर्स ने, कि भाई गैप फिलिंग करनी है। तो गैप फिलिंग करने की वजह से या फिर गैप फिलिंग करने के टारगेट के को लेकर लोगों ने वो यहाँ पे सेल कर दिया होगा और उन लोगों के ज़्यादातर स्टॉप लॉसेस होंगे ऊपर के साइड में, and hence the market has the probability of going up. Market को ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पे साबित होती है। ये था अपना छोटा सा लॉजिकल मैथ्स, जिस लॉजिकल मैथ्स के बेसिस पे अपन कल के लिए थोड़ा सा बाई साइड का व्यू रख सकते हैं, क्योंकि स्टॉप लॉसेस ज़्यादा ऊपर है, ठीक है। पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में जाके कुछ जोन्स को हमको अपडेट करना ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये जो मैंने आपको एनालिसिस बताया है, कुछ लोगों को प्रश्न आएगा कि लाइव मार्केट में कैसे करना है, तो लाइव मार्केट में लाइव ट्रेड लेके MASTERCOURSE में सिखाया हुआ है। ऐसा कोई भी कोर्स पूरी दुनिया में नहीं है जिसमें लाइव ट्रेड लेके सिखाया हुआ है। हर कोई आपको बोल देगा कि भाई ऐसा कर लो, वैसा कर लो, ये इंडिकेटर लगा लो, ये कैंडल बनेगी तो ऐसा ट्रेड लेना। लेकिन ये थ्योरी, थ्योरी सिखाने के बाद मैंने लाइव ट्रेड्स लेके उसमें प्रैक्टिकली प्रूव किया हुआ है कि ट्रैप ट्रेडिंग, रियल ट्रैप ट्रेडिंग कैसे होती है, और इन लॉजिक्स के ऊपर ट्रेड भी लिया है, इमोशन कंट्रोल्स भी बताया हुआ है, वन एस टू टू लेके बताया हुआ है, एक दो ट्रेड में नहीं, तीस तीस ट्रेड में। तो ऐसा कोर्स अगर कहीं मिलता है तो डेफिनेटली ज्वाइन कीजिए, लेकिन ढूंढने पर भी नहीं मिलेगा। और अब शुरू होती है अपॉर्चुनिटी कि भाई कोर्स है, ये पेड होगा, ये फीस होगी, फ्री ऑफ कॉस्ट में है। डिस्क्रिप्शन में DHAN की लिंक है, डिस्क्रिप्शन में ALICE BLUE की लिंक है, वहाँ से अकाउंट ओपन करो। बीस से पच्चीस दिन अगर आप रेगुलरली उसमें रहते हो तो आप लोगों को ट्रैप MASTERCOURSE फ्री में मिल जाएगा। कितने लोगों को दे चुका हूँ, telegram ज्वाइन करके देखो, हर दो दिन में दस से पंद्रह नाम अनाउंस हो रहे हैं। जो जो लोग रेगुलर है सभी को मिल रहा है, कोई गिव अवे नहीं है, सभी को मिलेगा, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे, कुछ जोन्स इंपॉर्टेंट है उसको अपन मार्क कर लेंगे। ये एक हो जाता है अपना ये, ठीक है, ये वाला एक इंपॉर्टेंट जोन है। क्यों इंपॉर्टेंट जोन है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था, यहाँ पे रिजेक्शन लिया था, और रिजेक्शन लेने के बाद ही मार्केट ऊपर गया है, ठीक है। ये चीज़ भी आप लोग याद रख लीजिए। तो ऊपर जाने का फॉर्मेट कैसे होगा या फिर बिहेवियर क्या होगा? सेम बिहेवियर ऊपर जाने की कोशिश करेगा, रिजेक्शन तो बताएगा, लेकिन फिर ऊपर की तरफ ही खींचा चला जाएगा। अब मैंने एक चीज़ आप लोगों को बोली थी, अगर आप लोगों को याद होगी तो, कि मार्केट अब ज़्यादा नीचे नहीं आएगा। जैसे यहाँ पे मैंने एक्सपेक्ट बताया था आपको कि भाई यहाँ पे पहले इतना नीचे जाएगा फिर ऊपर जाएगा। वो शॉर्ट्स भी देखा होगा आपने, वो प्री मार्केट एनालिसिस लाइव अभी भी वीडियो पड़ी हुई है, इस दिन का देख लेना। तो दूसरे दिन मैंने बताया था कि अब मार्केट ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा, अब मार्केट थोड़ा ही नीचे जाके फिर कंटिन्यू हो ऊपर जाएगा। वैसे ही अब अपन यहाँ पे इस तरीके का एक मूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ऐसे जाएगा या वैसे जाएगा, यानी कि एग्जैक्टली तो नहीं जाएगा, लेकिन जो भी एग्जैक्टली होता है वो मैं आप लोगों को telegram Channel पे बता दूंगा। डायरेक्शन कल के लिए थोड़ा सा ऊपर के साइड रख सकते हैं। और एक चीज़, ये ऊपर की साइड ब्रेकआउट देने के बाद थोड़ा सा इस तरीके का रिमूव वीक हैंड्स करके भी जा सकता है, ये भी पॉसिबल है। तो इस पैटर्न को भी आप लोग याद रखना, ये देख के सोच समझ के ही आप लोग डिसीजन आपका लेना। ये हो गया बैंक निफ्टी। फिलहाल के लिए दो जोन इंपॉर्टेंट अपने को लग रहे हैं, और ऊपर का अगर कोई जोन देखेंगे, यानी कि अगर आप कोई ट्रेड लेते हो तो ये टारगेट डेफिनेटली आप लोग बना सकते हो, ठीक है। क्यों ये टारगेट बनाया? एक बार रेस्पेक्ट किया, दो बार, तीन बार, चौथी बार यहाँ पे मार्केट रेस्पेक्ट या फिर टच इसको ज़रूर कर सकता है। I hope आप लोगों को ये एनालिसिस समझ में आया होगा। एनालिसिस पसंद आया है तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसी तरह से एक दिन पहले आपको प्री मार्केट चाहिए, आपको कन्वीनियंट है, तो मुझे व्हाट्सएप करके ज़रूर बताना। यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ठीक है। Thank you so much for watching this video and जो जो अपने चैनल में जुड़े हुए हैं उन सभी को बहुत सक्सेस मिले ऐसा मैं प्रे करूँगा। Thank you so much, have a great day.